सामने बिपक्ष में कोई नेता ऐसा नहीं है जो खड़ा हो सकता है राजनेतिक रूप से जनता बिलकुल इनकार कर चुकी है जनता जिन पार्टियों को अस्विकार कर दी है सब को वह एक जुट करने की कोशिश कर रहे हैं कई बार ऐसा हुआ है पहले भी ये देश का इतिहास कॉंग्रेस ने किस प्रकार से चौदिर चंसिंग जी को चंसेकर जी को देवगवरा जी को सब को किस प्रकार से धोखा दी है कॉंग्रेस किसी इन पार्टियों को बढ़ते वे न देखना चाहते है न कभी देखी है